यूपी बोर्ड की बोर्ड परीक्षाओं का आयोजन कब होगा? यूपी बोर्ड के बोर्ड परीक्षाओं का आयोजन क्या अपने निर्धारित समय से मार्च में ही होगा या फिर अप्रैल मई में, जैसा कि आप अक्सर न्यूज़पेपर में देखते आ रहे हैं, होगा? आइए इस विषय पर हम विस्तृत चर्चा करते हैं। हमारे पास बहुत सारी न्यूज़ पेपर की कटिंग उपलब्ध है, इसे समझ इससे समझने का प्रयास करते हैं कि कब परीक्षाएँ आयोजित की जाएंगी यूपी बोर्ड की बोर्ड परीक्षाओं के। तो देखिए, अप्रैल मई में होगी यूपी बोर्ड परीक्षा। अब दिया गया है कि एक लखनऊ की का यह न्यूज़पेपर है, इसमें दिया गया है न्यूज़ कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2022 अप्रैल मई में आयोजित की जाएगी। परिषद की ओर से विधानसभा चुनाव की तिथियां घोषित होने के बाद परीक्षा कार्यक्रम तैयार किया जाएगा। चूँकि अगर आज की हम बात करें तो परिषद की ओर से विधानसभा चुनाव की तिथियां घोषित होने के बाद परीक्षा कार्यक्रम तैयार किया जाएगा, ऐसा इस न्यूज़पेपर में लिखा है। परंतु आप जानते हैं कि विधानसभा चुनाव की तिथियां कल ही घोषित कर दी गई हैं, यानी 9 जनवरी को ही घोषित कर दी गई हैं। प्रदेश में विधानसभा चुनाव फरवरी मार्च में प्रस्तावित है, यानी जो तिथियां घोषित की गई हैं उसमें आप समझ रहे हैं कि फरवरी में चुनाव होगा और 10 मार्च को आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। परीक्षा के लिए करीब 55 लाख से अधिक परीक्षार्थियों ने पंजीकरण कराया है, यानी जो रजिस्ट्रेशन करवाया गया है यूपी बोर्ड के छात्रों के द्वारा वो 55 लाख से अधिक परीक्षार्थी हैं यूपी बोर्ड की बोर्ड परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए। बोर्ड की ओर से इस वर्ष भी पाठ्यक्रम 30% कम किया गया है, यानी सिर्फ 70% पाठ्यक्रम ही है और 30% कम कर दिया गया है पाठ्यक्रम, और इसी पर आपने शुरू से तैयारी रखी भी होगी। इसे हमने अपने चैनल के माध्यम से पहले ही अवगत कराया था कि इस बार सिर्फ 70% ही आपकी बोर्ड परीक्षा में आपके पाठ्यक्रम आएंगे, बाकी 30% को हटा दिया गया था। तो यही लिखा है कि बोर्ड की ओर से इस वर्ष भी पाठ्यक्रम 30% कम किया गया है। यूपी बोर्ड की ओर से अप्रैल मई में बोर्ड परीक्षा कराने की तैयारी की जा रही है। देखिए, यहाँ पर कहा गया है यूपी बोर्ड की ओर से अप्रैल मई में बोर्ड परीक्षा कराने की तैयारी की जा रही है। परिषद के अधिकारी ने बताया कि परीक्षा का कार्यक्रम आचार संहिता लागू होने के बाद तैयार किया जाएगा। परीक्षा का कार्यक्रम जारी करते समय कोरोना संक्रमण की स्थिति का आकलन भी किया जाएगा। देखिए, कोरोना संक्रमण की स्थिति का आकलन भी किया जाएगा। जब बोर्ड परीक्षा का कार्यक्रम जो भी जारी किया जाएगा उस समय जो भी कोरोना संक्रमण की स्थिति कैसी है इस पर आकलन किया जाएगा, उसके बाद ही आपकी परीक्षाओं की तारीख घोषित की जाएगी। अगर मान लीजिए प्रदेश में कोरोना संक्रमण की स्थिति बढ़ती है तो आपकी परीक्षा का कार्यक्रम प्रभावित हो सकता है।
यानी यह कह सकते हैं आप कि अप्रैल मई में ही परीक्षा होगी आपकी, चूँकि 10 मार्च को आपके विधानसभा चुनाव के परिणाम घोषित हो जाएंगे, परंतु जो यूपी बोर्ड की डेट शीट थी उसमें मार्च के अंतिम सप्ताह में बोर्ड परीक्षा का आयोजन करना था। तो ऐसे में हो सकता है कि मार्च के अंतिम सप्ताह में परीक्षाएं हो जाएं या फिर अप्रैल के पहले सप्ताह में हो सकता है परीक्षाओं की घोषणा हो सकती है। इसलिए आप बिना देरी के अपनी जो भी तैयारी है उस पर जारी रखिए उस तैयारी को, और साथ ही जो आपको समय मिला है उसमें अच्छी प्रकार से अपनी तैयारी को और ज़्यादा सुदृढ़ बना करके अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए आगे बढ़िए। बहुत सारी शुभकामनाएं आप सभी को। बहुत बहुत धन्यवाद।